हे गाइस, देखो लगभग जैसे कि हर हफ्ते जब भी छुट्टी होता है तो लगभग मैंने आपको बताया कि मैं देखता हूँ कि जितने भी बड़े-बड़े लोग हैं वो किस कदर कैसे कैसे स्टॉक्स में निवेश करते हैं। जैसे कि लगभग एक बार मैंने आपको बताया था स्टेट बैंक, स्टेट बैंक जहाँ पर आप खाता खोलते हो, आपका बैंक अकाउंट होता है, आप उस बैंक का शेयर भी खरीदते हो, है कि नहीं। वो स्टेट बैंक कैसे कैसे स्टॉक्स में निवेश करता है वो मैंने आपको बताया था। आईसीआईसीआई बैंक में मैंने आपको बताया था, एचडीएफसी बैंक, ये बड़े-बड़े प्लेयर हैं। तो ये लोग अपना पैसा लगभग कहाँ कौन से कौन से कंपनी में लगाते हैं। आप जो पैसे लगाते हो इनके शेयर में, आपने सपोज मान लीजिए कि आपने आईसीआईसीआई का शेयर खरीदा, तो आईसीआईसीआई क्या करता है, वो और भी बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं, रिस्की कंपनी में इन्वेस्ट करता है और लगभग एक साल में 3-4 गुना पैसा कमाता है और आपको देता है केवल 5%। याद रखो ये फॉर्मूला है, ये हर जगह चलता है। देखो मैं आपको बोलूँगा कि जब तक आप रिस्क नहीं लोगे आपको कुछ नहीं मिलेगा। देखो कहीं पर भी आप एफडी करवाते हो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि एफडी करवाना बंद कर दो, एग्जाम्पल बोल रहा हूँ कि एफडी पे आपको 5% का रिटर्न दिया जाता है, इन्फ्लेशन बढ़ता है 6% के हिसाब से, 6 या 7% के हिसाब से इन्फ्लेशन बढ़ता है। अगर आपने 1 लाख रुपया का एफडी करवाया तो पता है आपको एक साल बाद कितने पैसे मिलते हैं, 98,000 या तो फिर 99,000 इतना आपको मिलता है। लेकिन आपको लगता है कि 1 लाख रुपये मैंने एफडी करवाया था तो मुझे 1,05,000 रुपये मिला, 1,05,000। ये गलत है। आप मार्केट में जाओ, सेम पैसा लेकर आपको उतना का ही प्रोडक्ट मिलेगा जितना आज आप खरीदने जाओगे 1 लाख रुपए में, और कल की डेट में अगले साल जाओगे 1,05,000 के साथ, तो सेम प्राइस में आपको मिलेगा वही सेम प्रोडक्ट, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। और ये जो आईसीआईसीआई Axis हो गए, एचडीएफसी हो गए, ये लोग लगभग साल भर में 3-4 गुना पैसा कमाते हैं आप ही के पैसे से। तो आज हम देखने वाले हैं Axis. मैंने आपको H, H D F C, I C I C और एस बी आई के बारे में बता दिया। तो आज हम देखेंगे कि Axis ग्रुप के पोर्टफोलियो में लगभग 85,000 करोड़ का भी बड़ा पोर्टफोलियो है उनका। तो वो कैसे कैसे कंपनियों को चूज़ करते हैं, खरीदते हैं और पैसा निवेश करते हैं। तो पहला स्टॉक रहेगा, यहाँ पर देख सकते हो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी। इस कंपनी को, ये कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर में काम करती है। इस कंपनी को मुंबई में काफ़ी बड़ा ऑर्डर भी मिलता रहता है। और अभी देखोगे तो आज के रेट में लगभग 5% का आपको देखने को मिला, लेकिन पिछले एक साल में देखते हैं तो लगभग 97% का रिटर्न दिया है, 97% सोच लो। और पिछले 5 सालों में तो कुछ नहीं दिया यहाँ पर, और पिछले 5 सालों से ये स्टॉक गिरा हुआ है। और लंबे समय की बात करते हैं तो ये स्टॉक लगभग 95% से भी ज़्यादा गिरा हुआ है। देखो लगभग 90, देख सकते हो 95 पॉइंट, यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो 95% तो ये स्टॉक गिर चुका था, 95%। और इतने बड़े गिरावट वाले कंपनी में ये बड़े-बड़े लोग निवेश करते हैं और यहाँ पर लगभग अपने पैसे को कई बार मल्टीप्लाई करने की कोशिश करते हैं। एक दफ़ा तो ये स्टॉक्स ने लगभग काफ़ी अच्छा रिटर्न भी दिया था, लगभग 10,000% का रिटर्न दिया था 1999 से 2008 से, मतलब 10 सालों के अंदर कंपनी ने लगभग 10,000% का रिटर्न निकाल दिखाया था, काफ़ी अच्छा था। और ये कंपनी कितने रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था देख सकते हो, फाइव, मतलब बोल सकते हैं कि एक रुपये के आसपास से ये कंपनी चलना स्टार्ट हुआ था यहाँ पर। और Axis ग्रुप ने इस कंपनी में 27 करोड़ रुपए लगा रखे हैं। कितना? तो 27 करोड़, जो कि छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता है, बड़ा अमाउंट होता है। और ये कंपनी के देखो मैं आपको बोलूँगा स्वॉट एनालिसिस अगर आप करोगे तो यहाँ पर देखो भाई छोटी कंपनी है तो वीकनेस और थ्रेट तो होगा, लेकिन थ्रेट कुछ भी नहीं है, जीरो है, केवल वीकनेस ही है। सबके पास वीकनेस होता है, सभी कंपनियों के पास वीकनेस होता है। और जो 95% गिर चुकी है कंपनी, भाई उसके पास कुछ तो प्रॉब्लम होना ही चाहिए जो आपके सामने दिख रहा है, लेकिन उसके सामने अपॉर्चुनिटी काफ़ी ज़्यादा है। देख सकते हो अपॉर्चुनिटी और स्ट्रेंथ देख सकते हो, कंपनी में ताकत बहुत ज़्यादा है और मौका तो मौका ही है, बहुत ज़्यादा मौका भी आपको देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद उसके साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्ट्रॉन्ग बाय आपको बताया गया है, यहाँ पर देख सकते हो स्ट्रॉन्ग बाय आपको बताया गया है। तो बहुत सारे लोग हैं कि ये स्टॉक को रिकमेंड कर रहे हैं कि आप दबा के खरीद सकते हो, अगर हम अपनी भाषा में यहाँ पर बोलने की कोशिश करें तो यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। तो देखो ये वो लोग होते हैं जो ज़्यादा हाई रिस्क लेके अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं, वो लोग होते हैं यहाँ। हालांकि कंपनी का अगर ये क्वार्टर रिजल्ट अगर आप देखना चाहोगे तो कंपनी को पहले लगभग देख सकते हैं 688 करोड़ का लॉस था, फिर 566 का हो गया, फिर लगभग 300, 371, अभी देखो 264 के आसपास। तो कंपनी अपने रिस्क को बहुत ज़्यादा मिनिमाइज़ कर रही है, बहुत ही ज़्यादा मिनिमाइज़ कर रही है यहाँ पर। और कितने लोग कितने परसेंट है यहाँ पर जो लगभग खरीदने के लिए बोला जा रहा है, यहाँ पर देखिएगा तो प्रमोटर्स के पास कितना है तो 34% यहाँ पर देख सकते हो प्रमोटर्स के पास है। और यहाँ पर देख सकते हैं प्लेज भी है यहाँ पर शायद, जो कि लगभग 92% के आसपास देखने को मिल जाएगा। लेकिन फिर भी यहाँ पर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल वाले हैं जो यहाँ पर माल उठाए हैं और साथ में म्यूचुअल फंड भी हैं जो कुछ लगभग माल खरीदे हैं यहाँ पर देखो। तो फॉरेन वाले भी ऐसे ऐसे कंपनी में निवेश करते हैं, पता नहीं उनको अच्छा भी लग रहा होगा, इस वजह से बहुत ज़्यादा सेल परचेज भी इस, ये स्टॉक्स में किया जाता है। ऐसे स्टॉक को लोग जो है 77% रिकमेंड कर रहे हैं। देखो 217 वोट्स मिले हैं, 217, जिसमें से लगभग 77% बताना चाहते हैं खरीदना है। सेल करने के लिए केवल 12% बताया जा रहा है, 12 या 13%, बाकी होल्ड रखना है लगभग nine point six six percent. मतलब आप समझ सकते हो यहाँ पर कि 85% लोग या फिर 90% लोग इस कंपनी को बोल रहे हैं खरीद के रखने के लिए। दूसरी company Bombay Rayon Fashion Limited, जिसमें लगभग 20 करोड़ का इन्वेस्टमेंट कर रखा है Axis ग्रुप ने। देखो मैं Axis ग्रुप के पोर्टफोलियो में जाऊंगा और वहां पर आपको दिखाऊंगा, लाइव दिखाऊंगा मैं आपको। पहले स्टॉक तो दिखा दूं, उसके बाद फिर वहां पर भी आपको दिखा दूंगा। ये लगभग 80,000 या 90,000 करोड़ का पोर्टफोलियो है, इतना बड़ा। हमारे पास तो भाई 10-20 लाख या 5-10 लाख रुपए की बात अलग होती है, लगभग 80 से 90,000 करोड़, उतना बड़ा है। तो ये है टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी जो लगभग देखोगे आपके सामने 90% से भी ज़्यादा गिरा हुआ है। और इस कंपनी के जो मैनेजमेंट है कंटिन्यू अपने डेट को घटाने में लगे हुए हैं, कंटिन्यू, क्योंकि उनको पता है टेक्सटाइल सेक्टर में जो ग्रोथ और बेनिफिट मिलने वाला है ना वो कहीं नहीं मिलने वाला। देखो मैं आपको बता दूं, टेक्सटाइल सेक्टर में अगर आप बिजनेस करते हो तो कम से कम मैं आपको बता देता हूं कि लगभग 60% तक तो आपको मार्जिन मिल ही जाता है अगर आप एक ब्रांड हो तो। अगर आप कोई ब्रांड नहीं हो ऐसे नॉर्मल तो आपको लगभग 100% का भी ये मार्जिन मिल जाता है। मतलब 100 रुपये को प्रोडक्ट को आप 200 रुपये में बेच सकते हो। अगर आप ब्रांड हो तो लगभग मान लेते हैं कि फोर्टी रुपीज़ को प्रोडक्ट को लगभग जो है आप हंड्रेड रुपीज़ पे बेच दो और लोग ले भी लेते हैं। आजकल के डेट में टेक्सटाइल सेक्टर में यही होता है ज़्यादातर। लेकिन सरकार ने भी यहाँ पर नहीं छोड़ा। जब उन्होंने देखा कि भाई टेक्सटाइल सेक्टर में जब इतनी कमाई हो रही है तो सरकार ने भी लगभग अपना जीएसटी बढ़ा दिया, टैक्स वगैरह ये सभी चीज़ें बढ़ा दी हैं, लेकिन तो ये चीज़ होती है। तो ये है, ये कंपनी देखो पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है, जितना गिरना था ये कंपनी गिर चुका है। आप देखोगे तो बहुत लंबे समय से कंपनी जो है अब लंबा कंसोलिडेशन कर रही है यहाँ से, बहुत लंबे समय से। अब कंपनी कभी-कभी बीच-बीच में उठने की भी कोशिश करती है। ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिल चुका है यहाँ पर, बहुत ही ज़्यादा। अब ये कंपनी मुझे लगता है कि एक कंसोलिडेशन लेवल बनाने की कोशिश कर रही है, इसी लेवल में चलता है तो कंपनी अगर ये उठा तो कई गुना रिटर्न निकाल के देगा। और केवल सात रुपये का तो शेयर है, और किसने खरीदा है? Axis ने लगभग ट्वेंटी करोड़ के आसपास इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं। लोग बोलेंगे कि भाई इस कंपनी में क्या दिख गया जो सही लग रहा है। देखो मुझे तो कुछ नहीं दिखा इस कंपनी में, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको इस कंपनी में कुछ ज़्यादा ही दिख रहा। मुझे लगता है कि बिना चश्मा लगा के लोग जो है काफ़ी अच्छी तरीके से देख पा रहे हैं। प्रमोटर्स के पास देखोगे तो लगभग प्रमोटर्स के पास केवल 26 या 27% है। डोमेस्टिक वालों के पास देखो तो लगभग 54.89 मतलब 55% की हिस्सेदारी है। ऑनरशिप तो डोमेस्टिक वालों के पास ही है, आधा से भी ज़्यादा हिस्सेदारी इनके पास है। इतनी गिरी हुई कंपनी, मतलब पूरा खत्म हो चुका है ये कंपनी। अगर आप देखोगे 90% तो अभी आपको गिरावट में देखने को मिला। और भाई डोमेस्टिक में बड़े बड़े प्लेयर हैं, बहुत बड़े बड़े प्लेयर हैं। मैंने आपको बताया ना, केवल Axis ने ही 20 करोड़ का माल खरीदा। Axis नहीं, Axis बैंक आप जानते हो ना, Axis बैंक जहाँ पर आप ये, अ, बैंक अकाउंट खोलने जाते हो, Axis बैंक का शेयर खरीदते हो, सो वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड है। सोच लो यहाँ पर इतना बड़ा पब्लिक के पास है ही कितना, केवल 18% का। और पहले कितना था पब्लिक के पास, तो केवल 7% के आसपास है। अभी थोड़ा बहुत इतना गिरावट में छोड़ा गया करके, समझ रहे हो। तो मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जिनको यहाँ पर बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। ये कंपनी को देखोगे तो बोलोगे कि भाई ये क्या है, समझ में नहीं आ रही है। ये कंपनी है जिसका लगभग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कंपनी काम करती है। यहाँ पर देख सकते हो लगभग 96% ये स्टॉक गिर चुका है। कितना? 96% इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए काम कर रही है कंपनी। सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर में ही बजट में बहुत ज़्यादा बूस्ट किया इंफ्रास्ट्रक्चर वाली कंपनियों को। ये कंपनी इतना ज़्यादा गिर चुका है, इतना ज़्यादा गिर चुका है कि लगभग अब तो ये कंसोलिडेट करना स्टार्ट कर दिया, अब गिर ही नहीं रहा। और इस कंपनी के पीछे मैं आपको बता दूं, Axis की तो बात छोड़ो, Axis तो यहाँ पर बच्चा है, छोटा बच्चा है भाई। लगभग 57% डोमेस्टिक वालों ने माल उठा रखा है, 57%, पता ही नहीं चलता कंपनी है क्या। और लगभग 28% तो प्रमोटर्स के पास है, पब्लिक को दिया ही नहीं कुछ भी, पब्लिक को तो कुछ मिला ही नहीं है यहाँ पर, समझ रहे हो ना। 50-60% तो अकेले डोमेस्टिक वाले उठा ले रहे हैं। अगर फॉरेन वालों ने थोड़ी बहुत अगर अपने, थोड़ा बहुत अगर उन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखा दिया ना, तो ये कंपनी में कुछ ज़्यादा ही बड़ा हिस्सेदारी उठाई जा सकती है, फिर पब्लिक को नो एंट्री हो जाएगा यहाँ पर। और ऑलरेडी 96% से 97% गिरावट हो चुका है। अब क्या गिरावट होगा ऐसे कंपनी में, और केवल 9 रुपये के आसपास आपको देखने को मिला ऐसे ऐसे कंपनी में इतने बड़े बड़े लोग जो हैं माल उठा रहे हैं यहाँ पर। लगभग 33 करोड़ से भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रखा। अब आते हैं मुद्दे की बात पे। ये देखो Axis ग्रुप का पोर्टफोलियो आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लगभग देख सकते हो 87,566.5 करोड़ का पोर्टफोलियो है, 87,000 करोड़ का या फिर 88,000 करोड़ आप बोल सकते हो। यहाँ पर इनके पोर्टफोलियो में भी अगर आप देखोगे तो कितने स्टॉक है यहाँ पर कहीं पर लिखा जाता है, जो कि लगभग 86 है यहाँ पर स्टॉक 86 है। और जो लगभग मैंने आपको बताया एक एक करके यहाँ पर आपको पता चल जाएगा। दिखाता हूँ मैं आपको यहाँ पर एक एक करके स्टॉक।
ये बॉम्बे करके जो मैंने आपको दिखाया 19.9 करोड़ जो मैंने आपको बोला 20 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, ये बताया था मैंने दूसरा स्टॉक। उसके बाद ठीक यहाँ पर उसके ठीक नीचे अगर थोड़े से आ जाओगे बॉम्बे के तो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन आप देख सकते हो, मैंने बोला 27 करोड़ का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर किया गया है, तो यहाँ पर भी किया गया है। और यहाँ पर देख सकते हो ये जो लगभग अभी मैंने आपको बताया श्रीराम जो लगभग 33.9 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया गया, आप लोगों ने देख लिया। और भी है तो बहुत सारे पेन स्टॉक्स यहाँ पर बताने के लिए, मल्टीबैगर स्टॉक है Axis ग्रुप के पोर्टफोलियो में आप देख सकते हो, ये बहुत बड़े प्लेयर हैं, ये बहुत ही बड़े प्लेयर है। और यहाँ पर कितने बड़े बड़े प्लेयर हैं उनका देखना चाहोगे, ये सुपरस्टार का पोर्टफोलियो होता है जहाँ जहाँ पर लगभग यहाँ पर देख सकते हो, एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा सा टाइम दो, ये रिफ्रेश हो रहा है, रिफ्रेश हो रहा है, रिफ्रेश हो गया। यहाँ पर देख सकते हो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का पोर्टफोलियो है जो कि लगभग एक एक करके काउंट करना पड़ेगा, इतना अमाउंट है ना। फिर देखो एसबीआई का है जो कि लगभग 3 लाख करोड़ का है, आईसीआईसीआई का है जो लगभग ये भी देख सकते हैं लमसम आप बोल सकते हो 3 लाख करोड़ के नज़दीक में ही है। और फिर उसके बाद देखो एचडीएफसी का है 1.5 लाख करोड़ का है, ये रिलायंस का है लगभग 1.2 के आसपास है। ये देख सकते हो गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर है, ये रहा Axis का जो कि लगभग 86,000 करोड़ का था जो मैंने आपको बताया। और इसका चार्ट तो देखो ऊपर ही जा रहा है चार्ट, इसका पूरा पोर्टफोलियो का चार्ट, मतलब सारे स्टॉक्स प्रॉफिट में ही है। तो ये है वो लगभग बड़े लोग जो लगभग कहाँ कहाँ अपना माल उठा रहे हैं करके। देखो वीडियो ज़्यादा 10 मिनट से ज़्यादा लंबा हो जाता है, इस वजह से मैं ज़्यादा नहीं खींचना चाहता क्योंकि बोरिंग हो जाएगा करके। और जो एक, एक स्टॉक बची है वो लगभग मैं आपको किसी और वीडियो में बता दूंगा करके, सही है। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह रहेंगे बहुत छोटे रहेंगे, demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।